गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं राम बाबू आपका dj sir classes के मंच पर स्वागत करता हूं। और दोस्तों, मैं बताना चाहता हूं कि क्लासेस के अंदर किस प्रकार से आप जॉब में डायरेक्ट एंट्री कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको हर सब्जेक्ट को थोड़ी गहनता से पढ़ना होगा, समझना होगा, सीखना होगा। तो दोस्तों, मैं reasoning गुरु राम बाबू आपको एक बार फिर अपने सब्जेक्ट पर लेके चलता हूँ, अपने टॉपिक्स पर लेके चलता हूँ, जो हमने पिछली क्लासों के अंदर कई बार बहुत शानदार तरीके से, बहुत अच्छे से हैंडल करते हुए हमने क्लास को लिया था, जिसके अंदर बताया आपको रैंकिंग टेस्ट, direction बताया, उसके अंदर कई अच्छे अच्छे टॉपिक्स के बारे में बात हुई थी, ये हुई थी, डाइस पढ़ाया मैंने आपको। उसके बाद इसी क्रम में मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ। Blood relation के बारे में आप जानते हैं, Blood relation, रक्त संबंध, जिसके हर कंपटीशन के अंदर, हर कंपटीशन में इतने शानदार तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। अदर्स कहीं भी जाइए ऐसे कंपटीशन के अंदर जहाँ पे reasoning आ रहा है, तो जिस कंपटीशन में reasoning आ रहा है दोस्तों, उस कंपटीशन के अंदर आपको निश्चित रूप से Blood Relation के क्वेश्चन, तीन चार क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। और मैं नहीं चाहता हूं दोस्तों कि आप किसी भी कीमत में Blood Relation वाले क्वेश्चनों को छोड़ेंगे, छोड़ना नहीं है आपको, इसको इंटरेस्ट लेके बहुत ही अच्छे तरीके से समझिए। दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ, यूट्यूब पे हर तरह के कोर्सेस मिलते हैं, हर प्रकार के वीडियोस मिलते हैं आपको, लेकिन दोस्तों जो मैं आपको बताने वाला हूँ, मेरी जो शैली है वो इतनी अच्छी शैली रहेगी कि आपको कहीं पर कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे, आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे दोस्तों। तो मैं reasoning गुरु राम बाबू आपका फिर से dj sir classes में स्वागत करता हूं दोस्तों। तो आइए फटाफट आइए और जुड़िए क्लासेस से दोस्तों। तो मैं अपना टॉपिक बताने वाला था, टॉपिक है Blood Relation. Blood Relation की बात कर रहे हैं तो Blood Relation अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Blood relation.
इसको बोलते हैं रक्त संबंध। रक्त संबंध। दोस्तों, रक्त संबंध रक्त संबंध को जानने के लिए सबसे आसान तरीका ये होता है कि बड़ों का रेस्पेक्ट करें और छोटों का भी रेस्पेक्ट करें। बड़े बड़े होते हैं और छोटे छोटे होते हैं। हम उम्र के हमारे दोस्त होते हैं, हम उम्र के हमारे रिश्तेदार भी होते हैं, हमारे भाई बंधु भी होते हैं। तो जो रिश्ते हम नहीं जानते हैं वो रिश्तों के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। उन्हीं पे आधारित क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों। तो उन पर आधारित क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करें, तो उसको करने के लिए पहले हमें हमारे कंसेप्ट क्लियर करने होंगे कि इसमें पूछा क्या जाता है, हमें आंसर्स क्या देना है इसका। उसके अलावा फिर हमें कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनको और अच्छी गहनता से समझना होता है। कई बार ऐसा होता है घूम फिर के और वो जो पूछा जाता है वो हमारे ऊपर ही होता है, हमें खुद को जानना रहता है। लेकिन अगर हम उसको अच्छे से नहीं करते हैं दोस्तों तो फिर वो दूसरे के बारे में, दूसरे के ऊपर चला जाता है। इस प्रकार से हमें नहीं करना है, हमें अच्छे से इसको समझना है, अच्छे से इसको सीखना है। तो मैं इसको शुरू करवाता हूं दोस्तों। कैसे करना है इसको कि रक्त संबंध में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती है, उन कंसेप्ट के बारे में आपको याद होना चाहिए। इसका कंसेप्ट बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा इसको समझना है। तो पहली बात इसमें ये याद होना चाहिए कि जो व्यक्ति जो व्यक्ति हमसे बड़ी उम्र के हैं, बड़ी पीढ़ी के हैं, पीढ़ी जानते हो जनरेशन, पीढ़ी यानी जनरेशन, जो व्यक्ति हमसे बड़ी पीढ़ी के होते हैं उन्हें उन्हें ऊपर की ओर लिखा जाते हैं। बड़ी पीढ़ी, जैसे आपसे बड़ी पीढ़ी कौन सी है? आपसे बड़ी पीढ़ी आपके पिताजी, आपके माताजी, आपके चाचा जी, आपकी चाची, क्योंकि वो आपसे ऊपर वाली पीढ़ी में जन्मे हैं। उनसे ऊपर वाली पीढ़ी कौन सी होगी? आपके दादा, आपकी दादी, उनसे ऊपर आपके परदादा। इस प्रकार से ऊपर वाली जनरेशन चलती जाती है दोस्तों। ऊपर पहुंचते पहुंचते ऊपर पहुंच जाती है फिर जनरेशन। इसी प्रकार से आप नंबर दो, आप स्वयं आप स्वयं की पीढ़ी को आप स्वयं की पीढ़ी को दाएँ, बाएँ, बाएँ या दाएँ ओर लिखते हैं। यानी कि अगर आपसे बड़ी पीढ़ी है तो ऊपर लिखेंगे और आपकी जनरेशन के लोग हैं तो उसको दाएँ ओर या बाएँ ओर आप लिखेंगे। तीसरे बात है इसमें वो ये है, आपसे आपसे छोटी पीढ़ी के लोगों को नीचे की ओर लिखा जाता है, नीचे की ओर लिखा जाता है। समझ में आया दोस्तों? ऐसे आपसे नीचे वाली पीढ़ी, आपसे नीचे वाली पीढ़ी कौन सी होती है? आपका पुत्र, आपकी पुत्री। फिर उससे नीचे वाली पीढ़ी आपके पौत्र, पौत्री, नाता, नातिन, नवासा, ये सब आपके नीचे वाली पीढ़ियां चलती जाती है। और ऊपर वाली पीढ़ी बताया मैंने आपके पिताजी, माताजी, चाचा, चाची, ये सब आपसे ऊपर वाली जनरेशन होती है। तो दोस्तों हमें सबसे फर्स्ट में ये चीज याद होना चाहिए कि हमसे ऊपर वाली पीढ़ी को हम ऊपर की ओर लिखेंगे, नीचे वाली पीढ़ी को हम नीचे की ओर लिखेंगे, और हमारी स्वयं की जो पीढ़ी है उसको हम दाएं और बाएं ओर लिखेंगे। जैसे आपकी पीढ़ी में जन्म लेने वाली आपकी पत्नी, आपका भाई, आपकी बहन, ये सब। अच्छा दोस्तों, इसमें दोस्तों वगैरह इनके बारे में जगह नहीं होती है, क्योंकि Blood Relation का मतलब होता है खून का संबंध, खून का रिश्ता, आपसे संबंध रखने वाले खास लोग, आप ही की फैमिली के परिवार के लोग, वो Blood Relation के अकॉर्डिंग आते हैं, नहीं कि आपके दोस्त वगैरह ये नहीं आते हैं। अंडरस्टैंड? ऐसे दोस्त आप ही की जनरेशन में होते हैं, लेकिन उसको डिनोट नहीं किया जा सकता, उसको हम लिख नहीं सकते। ये बात आपको समझ में आई दोस्तों? चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसमें एक बात और याद रखने की है, किसी भी संबंध, किसी भी संबंध के लिए स्वयं को आधार माना जाता है।
इस इस स्टेटमेंट, इस लाइन का अर्थ ये होता है कि आप किसी को भी संबंध बता रहे हैं, किसी के साथ अगर संबंध बताना है तो आपसे संबंध बताना होगा उसका, किसी अदर से नहीं। देखिए दोस्तों, जैसे मैं स्टार्ट करता हूं इसको, इसको स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जेंडर के बारे में बात करेंगे। जेंडर, जेंडर यानी कि लिंग, जेंडर यानी कि लिंग, ये दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं मेल, एक होता है फीमेल। मेल और फीमेल यानी कि मेल यानी होता है पुरुष और फीमेल यानी होती है मादा, स्त्री, औरत, ये सारी फीमेल में आती है। पुरुष और स्त्री यानी कि सबसे पहले आपको जेंडर याद होना चाहिए मेल और फीमेल का। इसके बाद आप देखेंगे यानी कि पुरुषों में क्या लेंगे, पुरुष में हम लेते हैं दुनिया के सारे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति जो एक दिन से लगाकर 101 साल का हो या 200 साल का हो, वो सारे के सारे व्यक्तियों की बात चलती है तो पुरुष में आता है, स्त्रियों की बात चलती है तो इधर लेंगे। बट यानी कि मैं मान लेता हूं ऐसा डिब्बा, इसका डिब्बा, यानी कि और जहां पे भी पुरुष है उसको डिब्बे से लिखेंगे, जहां पे स्त्री है उसे गोले से लिखेंगे, ऐसा गोला बना देंगे। अब एक दिन, एक दिन के बच्चे से लगाकर 101 साल के बुजुर्ग व्यक्ति तक के सभी को डिब्बा कहते हैं। समझ में आया आपको? यानी कि दुनिया के, दुनिया के सारे व्यक्तियों को हम डिब्बा बोलेंगे और दुनिया की सारी औरतों को हम गोले से डिनोट करेंगे। अगर कहीं भी ऐसा गोला नजर आता है तो सोच लो ये स्त्री है, कहीं ऐसा डिब्बा नजर आता है तो फिर सोच लेंगे आप ये कौन है, ये पुरुष है, आदमी है, लड़का है, ये सब इसी के अकॉर्डिंग आता है। तो दोस्तों बहुत आसान है, बहुत इजी है। आपको मैं एक चार्ट बना के शो करूंगा, उसमें आप सारा यहीं पे सीख जाएंगे। उस चार्ट को समझने के बाद इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं बचेगा कि आप उसको सोल्व करने बैठेंगे, उस चार्ट में सारा समझ सकते हैं।
तो शुरू करते हैं अपने, इसको स्टार्ट करते हैं चार्ट को। देखिए दोस्तों क्या करना है हमें। सबसे पहले आप स्वयं को मानिए, आप स्वयं हो। इस स्वयं में ये मैंने डिब्बा बना दिया कि आप स्वयं हो, समझ में आया। अब आपको जो भी संबंध बताने हैं आपको स्वयं के साथ संबंध बताने हैं। जैसे अब कुछ चीजें सभी के संबंध को सिंगल बॉन्ड के द्वारा संबंध को, जो भी संबंध है उन संबंध को आप एक बॉन्ड के द्वारा बताते हैं, यानी कि एक बॉन्ड यानी बंध के द्वारा। और पति पत्नी एक ऐसा रिश्ता होता है जिसको डबल बॉन्ड के द्वारा पति और पत्नी का जो रिश्ता होता है उसको दो बॉन्ड के द्वारा शो करेंगे। बस ये याद रखो, पति पत्नी के रिश्ते को किससे शो करेंगे? डबल बॉन्ड के द्वारा दोस्तों हम शो करेंगे। समझ में आया? तो स्वयं को अब यहाँ पे देखिए, आप आपकी पीढ़ी की बात करेंगे, स्वयं में जाइए तो स्वयं में सबसे पहले मैं आपका संबंध बना देता हूँ। यहाँ पे एक गोला बना हुआ है और इस प्रकार से मैंने डबल डैश लगाया, तो ये दोनों कौन हो गए? पति पत्नी। ये औरत है, ये स्वयं है। तो आपको इसको ये नहीं कहना है कि ये इसका पति है, नहीं, आपको बताना है, आपसे संबंध बताना है इसका कि ये आपके क्या लगती है, तो ये आपकी क्या हुई? पत्नी। कैसे पता लगाया पत्नी है? डबल बॉन्ड लग रहा है इसलिए पत्नी है। ठीक है, अब आपके रिश्ते दोनों से शुरू करते हैं। स्वयं में अगर इस प्रकार का बॉन्ड लग रहा है और इस प्रकार का डिब्बा जुड़ रहा है तो ये आपके कौन हुए? ये आपके भाई हुए, सिंगल बॉन्ड से, यानी आपकी पीढ़ी में जन्मे हुए हैं। आप ये न्यू नहीं कहेंगे कि ये मेरा भाई है, आपको ये कहना है कि आपका संबंध इसके साथ क्या है? भाई का, ये आपके भाई लगा हुआ है। अगर इसके साथ में मैं इस प्रकार से गोला बना देता हूं तो ये आपकी कौन हो गई? बहन हुई। ऐसे नहीं बताना कि ये मेरे भैया है, नहीं, अगर ऐसे बताया तो फिर आपका क्वेश्चन समझ नहीं पाओगे आप, मिस्टेक हो जाएगा। आपको ये बताना है कि आपके क्या लगती है, ये बहन है। सिंगल बॉन्ड से अगर कोई जुड़ रहा है इस प्रकार से आपकी पीढ़ी में, तो ये आपकी बहन है और ये आपका भाई है, ये आपकी पत्नी है। ये बहन इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पे क्या आ गया, डबल बॉन्ड लगा हुआ, इसलिए ये है। अब आगे चलाते हैं इसको। अगर मैं यहाँ डबल बॉन्ड लगा देता हूँ तो ये बहन के क्या हो गए, पति, यानी ये बहन के तो पति है, लेकिन भाई आपका संबंध बताना इससे, तो आपके क्या लगता है ये, तो ये आपके बहनों ही हुआ।
बहनोई, ये आपका क्या हो गया? बहनोई। ठीक है, इस प्रकार से अगर आपका भाई है और उसके साथ में मैं ऐसे जोड़ देता हूँ डबल बॉन्ड से, तो आपके भाई की पत्नी हुई। ये आपके भाई की पत्नी है, लेकिन संबंध आपको बताना है कि ये आपके क्या लगता है, तो ये आपके यहाँ पे क्या लगती है? भाभी लगती है। दोस्तों आपका भाई छोटा हो या बड़ा हो, यहाँ पे भाभी ही लिखना होगा आपको, भाभी ही कहते हैं। छोटा भाई हो या बड़ा भाई हो उसको भाभी ही बोलेंगे, भाई की पत्नी को, सॉरी, है ना। अब यहाँ पे देखिए ये आपके रिश्ते हुए, समझ में आया? आपके आपके ये क्या लगता है? भाई है, ये भाई की पत्नी भाभी हुई। ये आपकी बहन है, बहन का पति बहनोई हुआ, जीजा भी लगता है, बहनोई भी कहते हैं इसको। ठीक है, अब पत्नी की तरफ में अगर ऐसे जोड़ देता हूँ डब्बा, तो ये कौन हो गया? पत्नी का भाई हुआ। तो पत्नी का भाई नहीं लिखेंगे इसको, क्या बोलेंगे? आपके क्या लगता है? ये साला लगता है। ये आपके क्या लगता है? साला। और अगर मैं यहाँ पे ऐसे गोला जोड़ देता हूँ तो ये पत्नी की बहन हुई, सिंगल बॉन्ड से जुड़ रही, तो पत्नी की कौन हुई? ये पत्नी की बहन हुई। तो पत्नी की बहन आपके क्या लगती है भाई? पत्नी की बहन आपके साली लगती है। क्या लगती है? साली। दोस्तों इसको अच्छे से समझना, इसको लिख भी लेना, आपको समझना बहुत अच्छा आएगा। अच्छा सुनो, अब ये साला है, इस साले को अगर मैं डबल बॉन्ड से जोड़ देता हूँ ऐसे, तो ये साले की क्या हो गई? पत्नी हुई। तो साले की पत्नी आपके क्या लगती है? बताओ दोस्तों क्या लगती है? साले की पत्नी को क्या बोलेंगे आप? साली तो कह ही नहीं सकते, साली तो दूसरी होती है आपकी पत्नी की, आपकी पत्नी की बहन होती है, उसको साली बोलते हैं। तो ये कौन हुई फिर? साले की पत्नी आपके क्या लगती है, किसी को पता है? इसका एक स्पेशली नाम होता है, उसको बोलते हैं साहेली। क्या बोलते हैं दोस्तों? साहेली। ध्यान से बोलना इसको बोलते समय, साहेली को सहेली नहीं बोलने का, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा दोस्तों लपक के। ठीक है, तो साले की पत्नी को क्या बोलेंगे? साहेली। और जो साली है उस साली के पति को, पति पत्नी में तो हमेशा एक डिब्बा और एक गोला ही आएगा दोस्तों, देखना आप। साली का पति को बोलते हैं, क्या बोलेंगे दोस्तों? साडू को बोलते हैं साडू। तो दोस्तों समझ में आ रहा ना आपको किस प्रकार से ये सब हमारी पीढ़ी में जन्मे हुए लोग हैं, जिनको मैंने लेफ्ट एंड राइट साइड में लिखा, तो इन सभी का जन्म हो सकता है हमसे एक साल, दो साल, चार साल, पाँच साल, छः साल, सात साल छोटे हैं, पर ये हमारी जनरेशन में ही जन्मे हैं।
इन सभी के जो माता पिता है वो हमसे बड़ी जनरेशन में आते हैं, पर ये सब लोग हमारी जनरेशन में जन्मे हुए हैं। ये वाला हमारे पत्नी का परिवार है और ये वाला हमारा परिवार है। ये सब हमारी जनरेशन में, हमारी उम्र के, हम उम्र के लोग हैं जो हमारी जनरेशन में जन्मे। दोस्तों आगे बढ़ाते हैं। अगर मैं इस प्रकार से बना देता हूँ, ऊपर डिब्बा बना देता हूँ, तो ये आपसे ऊपर वाली पीढ़ी का डिब्बा है। इनको बोलेंगे हमारे क्या लगते हैं ये पिताजी। क्या लगेंगे ये हमारे पिताजी लगेंगे दोस्तों। और अगर मैं पिताजी को पिताजी के साथ में इस प्रकार से डिब्बा बना देता हूँ न्यू ऐसे, तो ये पिताजी की पत्नी, तो न्यू नहीं कहेंगे पिताजी की पत्नी है। अरे भाई आपके क्या लगती है? आपके लगती है माता। समझ में आ रहा होगा दोस्तों, मुझे लगता है आप अच्छे से समझ रहे होंगे। आपको क्या लगती है? माता। इसके बाद और आगे बढ़िए, इसमें पिताजी के परिवार को आगे बढ़ाते हैं। चलो, अगर पिताजी के साथ में इस प्रकार से डिब्बा जुड़ रहा है तो ये पिताजी के भाई हुए, तो ऐसे नहीं लिखेंगे पिताजी के भाई। आपके क्या लगते हैं ये? आपके लगते हैं चाचा, ये आपके चाचा हुए। और अगर मैं इसको गोले से जोड़ देता हूँ यहाँ पे, तो ये आपके कौन हुई? पिताजी की बहन। आपके क्या लगती है? आपके बुआ लगती है साहब। समझ में आ रहा दोस्तों? बिल्कुल जनरेशन अच्छी से चल रही है, लेकिन ये आपकी जनरेशन नहीं है, आपसे ऊपर वाली पीढ़ी है। आपके पिताजी का जन्म हुआ, उसके बाद चाचा का हुआ होगा और बुआ का हुआ होगा, और उसी पीढ़ी में आपकी माताजी का भी जन्म हुआ हो, लेकिन ये आपकी पीढ़ी नहीं है, आपसे ऊपर वाली पीढ़ी है, इसलिए मैंने इसको ऊपर लिखा। तो मैंने पहले ही बोला था कि आपसे ऊपर वाली पीढ़ी को हम ऊपर लिखेंगे और ऊपर वाली को और ऊपर लिखेंगे, और ऐसे करते करते ऊपर वाली पीढ़ियां तो ऊपर चली गई और नीचे वाली पीढ़ियां नीचे लिखती चलेंगी। अंडरस्टैंड? अब यहाँ बढ़ाते इसको कि अगर मैं यहाँ डबल बॉन्ड लगा देता हूँ तो चाचा जी की पत्नी को क्या बोलेंगे? चाचा जी की पत्नी को, चाचा जी की तो पत्नी हुई, लेकिन आपके क्या हुई है? आपके चाची हुई। अगर बुआ जी को डबल बॉन्ड से जोड़ देता हूँ मैं डिब्बे से, तो ये बुआ जी के क्यों हुए? बुआ जी के पति आपके क्या लगा? फूफा, फूफा लगा आपके, ये फूफा। समझ में आया दोस्तों आपको? तो इस प्रकार की ये जनरेशन पिताजी का परिवार चल रहा है, और इधर माताजी का परिवार शुरू करता हूं मैं। तो माताजी को अगर मैं डिब्बे से जोड़ देता हूं या गोले से जोड़ देता हूं, तो आप देखिए दोस्तों कि जो माताजी को मैंने डिब्बे से जोड़ा, ये माताजी का भाई हुआ, और माताजी का जो भाई है वो आपके क्या लगते हैं? मामा।
और ये वाला है, ये माता जी की बहन हुई तो आपके क्या लगती है, मौसी। अच्छे से समझ में आ रहा होगा दोस्तों। मामा जी को अगर मैं डबल बॉन्ड से जोड़ देता हूँ इस प्रकार से, तो मामा जी की पत्नी क्या हो गई, मामी हो गई। और अगर इनको डबल बॉन्ड से जोड़ता हूँ मैं इस प्रकार डिब्बे से, तो मौसी का पति कौन हो गया, मौसा हो गया दोस्तों, ये मौसा हो गया। देखिए भाई साहब एक बार चार्ट को देखिए, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, बहुत अच्छे से चार्ट है। अगर आपने इसको समझा तो सारे रिश्ते वगैरह सब यहीं पे आ जाएंगे आपको समझने के लिए। किसी को याद करने की जरूरत नहीं, रटने की जरूरत नहीं है, आप बस इस प्रकार से देखते रहेंगे, सारे रिश्ते आपके अपने आप ही आ जाएंगे। अब यहाँ पे मामी, मामी आ गई, मौसी आ गई, मौसा आ गया, यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम शुरू करते हैं कि अगर आपके पिताजी से भी ऊपर चलते हैं हम, तो यहाँ आपके पिताजी, ये आपके पिताजी है, आपके पिताजी के पिताजी, ये न्यू नहीं कहेंगे पिताजी ये मेरे पिताजी है, नहीं, आपके क्या लगते हैं ये, ये पिताजी, और ये क्या हो गए आपके, ये आपके दादाजी हो गए, ये दादाजी हो गए, और दादाजी के डबल बॉन्ड लगा दिया मैंने, ऐसे जोड़ दिया तो ये आपकी दादी हो गई। आपकी क्या लगती है, दादाजी की पत्नी आपके दादी लगती है दोस्तों। अगर मैं ऐसे बना देता हूँ कि ये तो पिताजी का परिवार हुआ, अगर माताजी का परिवार जोड़ देते हैं यहाँ पे, माताजी को मैं इस प्रकार से एक डिब्बे से जोड़ देता हूँ ऊपर, तो ये माताजी के पिताजी हुए। तो दोस्तों माताजी के तो पिताजी हुए, लेकिन आपके क्या लगते हैं, ये आपके नाना जी हुए। नाना जी की पत्नी, इस प्रकार से नाना जी की पत्नी आपके क्या हो गई, नानी हो गई, ये नानी हो गई आपकी। ये दादा दादी, नाना नानी यानी पिताजी का परिवार, माताजी का परिवार बिल्कुल आपको साफ साफ दिख रहा है। आपके ससुराल का परिवार, आपके माता पिता वाला परिवार, ये भी आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है दोस्तों। इसके बाद ये तो हमारी नीचे वाली हमारी पीढ़ी और ऊपर वाली पीढ़ी थी। इसके बाद हमारी नीचे वाली पीढ़ी पर आते हैं। तो यहाँ देखेंगे दोस्तों कि जैसे ये स्वयं है, स्वयं को मैं एक डिब्बे से जोड़ देता हूँ तो ये आपका कौन हो गया, पुत्र हुआ। ये कौन हो गया, पुत्र। अगर मैं यहाँ पे इस गोले को जोड़ता हूँ तो ये गोला यानी आपकी कौन हो गई, आपसे नीचे वाली पीढ़ी में आपके क्या लगती है, ये आपकी पुत्री हो गई।
समझ में आया? ये आपका पुत्र है और ये आपकी पुत्री हो गई। <clears throat> पुत्र, पुत्र की पत्नी आपके क्या लगती है दोस्तों? ये तो इसकी पत्नी हो गई, लेकिन आपकी क्या लगती है? पुत्र और ये पुत्र वधु, ये आपकी क्या हो गई? पुत्र वधु हो गई दोस्तों, ये पुत्र वधु हुई। अब यह आपकी पुत्री है और पुत्री को अगर मैं ऐसे जोड़ देता हूँ डिब्बे से तो ये दोनों पति पत्नी हुए, लेकिन पुत्री का पति आपके क्या लगता है? देखिए दोस्तों, ये आपके लगता है दामाद। क्या लगता है? ये आपके दामाद, ये पुत्र वधु और वो उधर आपके दामाद हो गए। अच्छा, आपका जो पुत्र है उसके भी जो पुत्र हुआ, देखिए दोस्तों यहाँ से आप ध्यान से देखेंगे कि ये आपकी नीचे वाली जनरेशन शुरू हो गई है, ये आपसे ऊपर वाली जनरेशन थी और ये आपकी स्वयं की जनरेशन है। समझ में आ रहा ना दोस्तों? तो ऊपर वाली जनरेशन को ऊपर लिखेंगे, नीचे वाली को नीचे लिखेंगे और आपकी स्वयं को मध्य में आप यहाँ पे आ रहे हैं। तो पुत्र का जो पुत्र है, आपका पुत्र का जो पुत्र है उसको बोलते हैं पौत्र, पौत्र। और अगर लड़की हुई, आपके पुत्र के लड़की हुई तो इसको बोलते हैं पौत्री। पौत्री का पति वही पत्नी, पौत्री वधू, है ना, और पौत्री दामाद, वो चलता जाएगा, इतना नहीं पूछा जाता है, पौत्र तक सीमित होता है। आपकी पुत्री है, उस पुत्री के लड़का हुआ, ये इसका पुत्री का लड़का है, तो इसको बोलते हैं नवासा। और अगर पुत्री के लड़का लड़की हुई, अगर इसके क्या हुई, लड़की हुई, तो इसको नवासी भी बोलते हैं, नातीन भी बोलते हैं, नातीन, नातीन भी कहते हैं। तो दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट, मैंने आपके सामने एक चार्ट डेवलप किया है जिसके अंदर रिश्ते बताए गए हैं। और बहुत ही अच्छे से देखिए दोस्तों, आपका संबंध बताना है, जितना भी नेटवर्क बना हुआ है ये इतना अच्छे से इसको एक्सप्लेन करके बताया है। तो लेकिन इन सब बातों में एक ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है ये आप स्वयं, आप स्वयं के ऊपर चल रहा है सारा मामला। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कि स्वयं के साथ ही आपका रिश्ता बताना है। ये जितने भी रिश्ते नाते बने हुए हैं इन सभी का संबंध सिर्फ आपसे है। इस पूरी फिल्म के हीरो आप हो। इस फिल्म में पूरे में जो कर रहे हैं, जो रिश्ते बने हुए हैं, वो सारे रिश्ते आपके साथ ही बने हुए हैं। आपके रिश्ते हैं, दोस्तों और आप ही के साथ बने हुए हैं। इसलिए आप स्पेशली ये ध्यान रखें कि संबंध सिर्फ आपका ही बताना है सभी को, अदरवाइज अगर आपने दूसरों का संबंध बताना शुरू कर दिया एक दूसरे से तो फिर आपके इसके अंदर आप सेटअप नहीं कर पाएंगे। ठीक है, आपने बोला बहन का पति है तो बहन ने बोल दिया ये मेरा पति है, तो ये आपस में इनका दूसरा संबंध बन गया पति पत्नी का, वो तो हमें भी दिखाई दे रहा है, लेकिन दोस्तों ये आपके क्या लगता है, आपके बहनों ही लगता है। ठीक है ना। तो ये वाला चार्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट चार्ट है। इस चार्ट के अकॉर्डिंग आप अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। कितने ही बड़े क्वेश्चंस क्यों ना हो आपके, कितने ही टिपिकल क्वेश्चंस क्यों ना आ जाए, आप इसको अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, फिर इसमें कुछ बातें और हैं वो ध्यान रखें। इसमें जैसे इसमें है कुछ बातें याद रखना। चाचा चाची, चाचा चाची का पुत्र, पुत्र हो या स्त्री, इनको बोलते हैं चचेरे, चचेरे भाई बहन, चचेरे भाई बहन। नंबर दो याद रखेंगे मामा मामी, मामा मामी के पुत्र या पुत्री, इसको बोलेंगे ममेरे, ममेरे भाई या बहन, ममेरे भाई बहन। समझ में आ रहा ना? चाचा चाची के पुत्रों को क्या बोलेंगे? चचेरे, और मामा मामी के पुत्रों को ममेरे, और बुआ फूफा के पुत्रों को बुआ और फूफा के जो पुत्र है या पुत्री है उनको बोलते हैं फुफेरे, फूफे, फुफेरे भाई बहन।
इन बातों को भी याद रखना जरूरी है। इनके संबंध में इनको सबको शॉर्टकट में ममेरे, चचेरे, फुफेरे, इन सभी भाई बहनों को इंग्लिश में बोलते हैं कजिन। एक ही वर्ड होता है उसमें कजिन, जिसमें ये सारे ही आ जाएंगे। मामा जी का लड़का हो, लड़की हो, बुआ जी के लड़के हो या लड़की हो, चाचा जी के लड़के हो या लड़की हो, इन सभी को क्या बोलेंगे? इन सभी को एक ही नाम से जाना जाता है, कजिन के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। ये मेरे कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट में सबसे अच्छी बात ये है कि इस चार्ट को मैंने जो बताया है उस चार्ट के अकॉर्डिंग अगर आप चलते हैं दोस्तों तो आप निश्चित रूप से इसके अंदर सफलता प्राप्त करेंगे, आप सारे क्वेश्चंस को सोल्व कर पाएंगे। दोस्तों आगे चलते हैं, इसमें इसी क्रम में बढ़ते हैं। अगर मैं बनाना शुरू करता हूँ कुछ चीज़ें तो आप ऐसे ही समझ पाएंगे। इसके जो कंसेप्ट है, कॉन्सेप्ट को देखते हैं आप। इसके जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि इसमें पहला तो नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, नॉर्मल, नॉर्मल क्वेश्चंस आते हैं इसके अंदर दोस्तों। वो नॉर्मल क्वेश्चंस में ए बी का भाई है, बी सी का बेटा है, इस प्रकार के जो क्वेश्चंस होते हैं वो होते हैं। दूसरी बात है, कंसेप्ट में दूसरी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, वो होते हैं पैराग्राफ क्वेश्चन होते हैं। पैराग्राफ्स का मतलब होता है पैसेज टाइप क्वेश्चन होते हैं। जो पैसेज के जो टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं, पैसेज टाइप में जो क्वेश्चंस है वो होते हैं। पैसेज टाइप में क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि जैसे A into B, A B का भाई है, इस प्रकार के कंसेप्ट बने होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस पैसेज टाइप होते हैं, पूरा पैसेज को देख के और उस पैसेज से क्वेश्चंस पांच चार क्वेश्चंस होते हैं, उनको सॉल्व करना होता है, इसे बोलते हैं पैसेज टाइप क्वेश्चन। और इसके बाद इसके अंदर फोटोज क्वेश्चन होते हैं, एक क्वेश्चंस होते हैं इसमें जो फोटोज क्वेश्चंस बोल सकते हैं अपने, इसमें जो फोटो वाले होते हैं फोटो क्वेश्चंस।
जो तस्वीर वाले होते हैं, किसी तस्वीर को देखकर, किसी तस्वीर को देखकर इशारा करके बोला जाता है कि इस तस्वीर में जो व्यक्ति है ये मेरी बुआ के बेटे के फूफे का लड़का है। तो बाद में पता चलता है कि वो तस्वीर वाली फोटो हमारी खुद की थी, जिसमें वो देख के बोल रहा था, खुद ही बोल रहा था। तो दोस्तों इस प्रकार के तीन कंसेप्ट में क्वेश्चंस है इसके, उनको आप अच्छे से करेंगे तो बचेगा ही कुछ नहीं, इसमें सारी चीज़ें इसी में आ जाएगी। तीन कंसेप्ट हम अलग-अलग तरीके से तीनों कंसेप्ट को पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे इसको और अच्छे से पढ़ेंगे तो आप अच्छे से समझ पाएंगे। दोस्तों क्वेश्चंस में ये तीन कंसेप्ट एंड नॉर्मल क्वेश्चन आप इजीली कर पाएंगे। उसके बाद और बढ़ते हैं इसमें, जैसे मैं कई बार आपको क्वेश्चंस के बारे में बात करके बता रहा हूँ कि अगर आप इसको देखेंगे कंसेप्ट आप अच्छे से कर पा रहे हैं, लेकिन मैं एक क्वेश्चन आपको बनाता हूँ, इसके अंदर आप खुद समझ के मुझे बताएंगे। जैसे एक डिब्बा बना हुआ है, ऐसे है, इससे आप खुद पता लगा लेंगे कि कौन क्या है। यहाँ पे ऐसे बना हुआ है, मैं बना, बताता हूँ आपको। फिर यहाँ पे इस प्रकार से एक गोला बना हुआ है, ऐसे बना हुआ है, नाम डिनोट कर देता हूँ ए बी सी और D, A B C D. इस प्रकार से एक डायग्राम मेंटेन किया हमने। इसमें देखिए आप, अब क्वेश्चन है ऐसे लिखा हुआ है डी का, डी का ए से क्या संबंध है। क्वेश्चंस बनाया ए बी सी डी, इसमें यह पूछा गया कि भैया इसके अंदर इस डी के ये ए क्या लगता है, आपको ये बताना है। अब दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं है, आप बहुत इजी समझ सकते हैं, बहुत इजी। तो इसको पहले, इसको सॉल्व करने से पहले आप यहाँ पे देखिए कि ये जो ए है, ये ए का ऊपर वाली पीढ़ी है, तो गोला लगा हुआ है, तो ये ए की कौन हुई, माँ, ये ए की माँ हुई, संबंध ऐसे बताना है। और ये बी और ये दोनों, दोनों ही कौन है, स्त्रियां है, और ये दोनों बहनें भी है, ये दोनों बहनें हैं, तो ए की माँ और ये माँ की बहन ए के क्या लगती है, ये इसकी मौसी हुई। और मौसी के पिताजी, देखो मौसी के ऊपर वाली पीढ़ी, तो मौसी के पिताजी यानी ये दोनों ही बहनें हैं, आपकी माँ के भी पिताजी हुए और आपकी मौसी के भी पिताजी हुए, तो ये दोनों इन दोनों के पिताजी कौन हुए? डी हुए। तो भाई यहाँ से आपके क्या लगते हैं? ये नाना जी, ये आपकी माँ, मौसी और ये आपके कौन हो गए? ये आपके नाना जी हो गए। तो देखने में तो कैसे दिखेगा नाना जी, लेकिन उसने न्यू कहा डी का ए से क्या संबंध है, तो इस डी के क्या लगते हैं ये, तो ये डी की बेटी हुई और बेटी का बेटा, ये कौन हुआ इसका? नवासा। बेटी का बेटा तो नवासा ही हुआ, अभी लिखा था हमने, मैंने बताया था ना आपको नीचे वाली पीढ़ी में। ये देखो ऊपर की पीढ़ी ये है, ये आप स्वयं की पीढ़ी है, ये आपसे ऊपर ऊपर वाली पीढ़ियां दी गई है यहाँ पे दोस्तों। तो मेरा मानना ये है कि आप ऐसे क्वेश्चंस को इजी कर सकते हैं, लेकिन इस वाले जो कंसेप्ट को आपको स्पेशली ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि इन सारी चीज़ों को सीखने के बाद ये सब चीज़ें सीख जाएंगे आप, क्वेश्चन करना भी सीख लेंगे। आप बहुत ही अच्छे से क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं दोस्तों। अच्छे क्वेश्चंस को सोल्व करने के बाद भी आपको अगर ये कंसेप्ट याद नहीं है तो आप निश्चित रूप से क्वेश्चन को गलत करेंगे, क्योंकि आंसर दोनों प्रकार से आ रहे हैं, इसमें दोनों तरह से होंगे, एक है पुत्र और एक है पिता। ये दोनों ही ऑप्शन अगर आता है आपके पास तो पुत्र भी सही है और पिता भी सही है, लेकिन दोस्तों पूछने का फर्क पड़ता है। अगर न्यू पूछें कि इसके क्या लगते हैं तो पिता, और न्यू अगर आप चले गए तो ये क्या हो जाएगा? पुत्र हो जाएगा। अगर ऐसे पढ़ रहे हैं आप तो ये इसके पिता, और आप न्यू कह रहे हैं कि ये क्या है तो इसका पुत्र हो गया। तो आंसर गलत और सही आप ही को डिसाइड करना है कि कैसे होगा। इस चीज को समझने के लिए इस वाले कंसेप्ट को ध्यान से देखेंगे कि इसमें हमें देखना होता है काका का का संबंध। का का संबंध देखिए आप किससे देखेंगे? से से, से से। का का संबंध किससे देखेंगे? से से, इस का के यहाँ से। तो आप से से देखेंगे, से नहीं आए तो एक वर्ड और होता है के साथ, ये भी हो सकता है, इसमें भी देख सकते हैं अपने का का के साथ क्या संबंध है, ये न्यू भी हो सकता है। डी का ए के साथ में क्या संबंध है, के साथ, या तो के साथ लिखा रहेगा या से लिखा रहेगा। तो दोस्तों आपको पेपर में ऐसे नहीं देखना है, आपको देखना है से से का की ओर, इस तरफ देखना है आपको, इस वाले में से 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 से।
का की ओर। आपको आंसर कैसे देखना है दोस्तों? से से का की ओर, यानी से से का की ओर आपको आंसर देखना है। तो यहाँ पे से देखो, ये से क्या है, यहाँ से आंसर देखना है का की ओर, इस का की तरफ, यानी ए के क्या लगता है डी। आपको ये देखना है, यूं नहीं देखना है कि डी के क्या लगता है ए। अगर आपने डी के क्या लगता है जो दिखा हुआ है, अगर आपने डायरेक्टली इसको देख लिया तो फिर आपके क्वेश्चंस के कंसेप्ट ठीक नहीं है। फिर आप कैसे देखेंगे इसको, इस ए के क्या लगता है डी, तब आपका सही आंसर आने वाला है इसमें दोस्तों। तो अब हम क्या करते हैं इस चीज को देखने के लिए, यहाँ पे देखिए ए के क्या लगता है डी, तो इस ए के डी क्या लगता है आपको ये देखना है। यहाँ लिखा रहा डी का ऐसे क्या संबंध है इस डी का, न्यू दिखने में तो ऐसे दिख रहा है, लेकिन आपको कैसे देखना है से से का की ओर। तो ए के क्या लगता है डी, तो आपका ऑप्शन क्या हुआ नाना, क्या हुआ नाना। समझ में आया दोस्तों मेरे ये वाली बात? ये वाली बात स्पेशल याद रखें, वो मैंने यहाँ पे आपको बताई है, क्योंकि अगर आप इसको याद रखेंगे तो ये सही से इसका आंसर दे पाएंगे। इस प्रकार से और क्वेश्चन है इसके कंसेप्ट में जो आप अच्छे से समझ सकते हैं, वो ये है। क्वेश्चन लिखाता हूं मैं यहाँ पे आपको। क्वेश्चंस लिखने से पहले एक बात और समझ लेते हैं इसमें। यहाँ पे ऐसे बनाया, इसको देखिए, यहाँ पे ऐसा बना हुआ है, P Q R S T, P Q R S T, इस प्रकार का डायग्राम मेंटेन किया हमने दोस्तों। अब आप इसमें नंबर डालो या मत डालो, आप अच्छे से समझ सकते हैं, बहुत ही अच्छे से समझ सकते हैं इस क्वेश्चंस को। तो मैं अगर आपको बताऊं, इसमें न्यू लिखा हुआ है एस का पी से क्या संबंध है, एस का पी से क्या संबंध है, क्वेश्चंस में लिखा हुआ है एस का पी से क्या। दोस्त दोस्तों बिल्कुल इजी है, बहुत आसान तरीके से करेंगे इसको हम कि एस का पी से क्या संबंध है। मैंने अभी हाल आपको बताया कि से से का की ओर देखेंगे तो से से का की ओर ये है, तो पी का एस से क्या संबंध है, तो पी का एस के साथ क्या संबंध है। तो दोस्तों सबसे पहले ये देखिए, इसको समझे तो सही। ये यहाँ पे ये इस ये लड़की है, इसकी इसके पिताजी है, ये इसकी माँ है, और इस वाली लड़की की टी की बात कर रहा हूँ मैं, ये इसके पिता, ये इसकी माँ, और ये माँ के पिता है ये, इसलिए नाना जी हो गए, और ये कौन हुई, नानी जी हो गई। तो टी के तो नानी जी लग गई, ये नाना जी हो गए, ये मम्मी हो गए, और ये इनके पापा जी हो गए। अब यहाँ पे देखते हैं हम कि उसने इसका संबंध पूछा, तो ये व्यक्ति है, इस व्यक्ति की पत्नी है, ये पत्नी की पिता है, यानी कि इस वाले एस वाले व्यक्ति के, हमें तो एस, हमें तो किसका संबंध देखना है, पी के या एस का पी से क्या संबंध है दोस्तों। तो हमें ये देखना है कि पी के क्या लगता है एस, तो पी के क्या लगता है एस, ये देखना है आपका एस का पी से क्या संबंध है, तो पी के क्या लगता है एस, इस पी के क्या लगता है एस। तो ये यहाँ पे आ रहे हैं, तो ये पी की पत्नी है, ये इसके ससुर जी हो गए, एस के ससुर जी हुए, और ये इसकी सास हुई, क्या हुई, ये इसकी सास हो गई दोस्तों। तो अब इसको ध्यान से देखेंगे कि ये इसकी क्या हो गई, सासू माँ हो गई इसकी, क्या लिखेंगे आंसर क्या हो गया इसका, ये इसकी सास हो गई। बहुत आसान है दोस्तों इसको देख के। तो अभी देख लो ये क्वेश्चंस होते हैं, ये क्वेश्चंस लिखे रहेंगे, इन्हीं क्वेश्चंस को हम यहाँ पे क्वेश्चंस रहते हैं तो उनका ऐसे डायग्राम बनाएंगे और उस डायग्राम से हम पता लगाएंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन हमें सोल्व करना है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन देखते हैं इसका। क्वेश्चन है इसका ए और बी दो जुड़वा बहनें हैं, डी का दामाद डी का दामाद सी ए का पति है।
डी का एकमात्र भाई डी का बी का एकमात्र भाई ई की पत्नी सीमा का डी से क्या नाता है, क्या संबंध है। क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन को ध्यान से देखें, एक बार पढ़े। क्वेश्चंस लिखा है मैंने। ए और बी दो जुड़वा बहनें हैं, डी का दामाद सी का पति है, बी का एकमात्र भाई ई की पत्नी सीमा का डी से क्या संबंध है। बहुत अच्छे क्वेश्चन, ऐसे लिखा रहेगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है। आपको एक बात याद रखना है, जेंडर का स्पेशल ध्यान रखें, इसको मेंटेन करने के लिए जेंडर का स्पेशल ध्यान रखें। उसमें क्या रहेगा आपको जेंडर में कि आपको कहीं पे भी जो भी पुरुष है, एक दिन का हो या 101 साल का हो, उन सभी को आप डिब्बा बना के ही शो करेंगे, और स्त्रियां है, औरत है तो उसको गोला बना के दोस्तों शो करेंगे। ये वाला क्वेश्चन है, इसको बनाना शुरू करते हैं। स्टार्ट किया हमने। ए और बी दो जुड़वा बहनें हैं, तो ये ए और ये बी, ये दोनों क्या है, जुड़वा बहनें हैं। हमने दोनों को जुड़वा बहनें बनाई। मैंने बताया था बहन भाई का संबंध एक ही पीढ़ी में जन्मी है, दोनों बहनें एक ही पीढ़ी में है, तो एक ही पीढ़ी में जन्मी होती है दोनों बहन भाई जितने भी है। ए और बी दो सगी जुड़वा बहनें हैं। डी का दामाद सी का पति है, जो डी है, डी है कोई व्यक्ति है डी, वो सी का पति है, है ना। तो जो डी, ये डी है, कोई व्यक्ति है डी है, पता नहीं ये आदमी है औरत है, पर उसने न्यू कहा कि डी है, उसका दामाद है, ये दामाद है, वो सी का पति है, तो ये सी है और उसका पति है ये उसका दामाद, डी का दामाद, सॉरी ये है ऐसे लिखा हुआ है, डी का दामाद सी है, सॉरी डी का दामाद सी है और आ, जो आ, हाँ हाँ इसमें वो लिखा नहीं हमने, आ, का दामाद ये है सी, डी का दामाद सी है जो यहाँ पे लिखना था, ए का पति है। कोई बात नहीं, इसको ऐसे लिख लेंगे। ये डी है, इस डी का दामाद कौन है? सी है। ये सी ऐसे, ये किसका पति है? ए का पति है। डी का दामाद सी है, ये ए का पति है, ठीक है। बी का एकमात्र भाई ई है। ये जो बी है इसका एकमात्र भाई कौन है? ई है। ये ई भाई है इसका। ई की पत्नी, ई की पत्नी सीमा है। यहाँ पे लिखा रहा है बी का एकमात्र भाई ई की पत्नी, ई की पत्नी सीमा का डी से क्या संबंध है? फिर ऐसे पूछा डी से क्या संबंध है, तो ये जो बी है ना, वो बी कौन है? ये जो बी है वही क्या है यहाँ पे? सीमा है। वही क्या है यहाँ पे? सीमा भी वही है। तो वो न्यू पूछ रहा है कि भैया यहाँ पे, सॉरी क्या बोला, बी का एकमात्र भाई है वो ई है। सॉरी यहाँ पे इसको ऐसे लिखेंगे में। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा भी अगर ये मिस्टेक करते हैं ना तो थोड़े से में ये हो जाता है। तो यहाँ पे इसमें ए और बी दो जुड़वा बहनें हैं। सबसे पहले बनाया डी का दामाद सी है, डी का दामाद सी है, सी, डी का दामाद सी का पति है, सी का पति है। डी का दामाद जो है, दामाद यहाँ पे लिखा हुआ देखो, सी का पति है। बी का एकमात्र भाई है, बी का एकमात्र भाई है भाई, ये जो भाई बना दिया मैंने वो कौन है? ई है। और ई की जो पत्नी है वो सीमा है। ई की पत्नी है वो हमारी कौन है? सीमा है। ये सीमा बन गई। तो सीमा का डी से क्या संबंध? आपको कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे दोस्तों। सीमा को ये बताना है कि सीमा के क्या लगता है। तो ये सीमा है और ये सीमा है, तो सीमा में यहाँ पर देखो कि ये इसका कौन हो गया, ये इसकी पुत्रियां हुई, ये इसकी पुत्री हुई और ये इसमें ऐसे बढ़ते बढ़ते यहाँ तक आगे पहुंच गया और इसका यहाँ पे हुआ वो हो गया इसका ससुर हो गया। ये क्या लगता है, ये ससुर हुआ। तो यहाँ पे डी से क्या संबंध है सीमा का डी से, तो से से देखेंगे डी के क्या लगती है ये, तो ये इसके यहाँ पे लगती है बहू, ये इसके यहाँ पे लगती है बहू। दोस्तों बहुत अच्छे क्वेश्चन से बहुत आसानी से कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस को आप सोल्व। तो इस प्रकार से हमारे क्वेश्चंस आगे बढ़ते जा रहे हैं, समझ में भी आ रहे हैं और समझ सकते हैं आप। दोस्तों क्वेश्चंस लिखा, क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको, क्वेश्चंस लिखो। बी नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी क्यू का पिता है, बी क्यू का पिता है, बी के केवल, बी के केवल, बी के केवल दो बच्चे हैं, दो बच्चे हैं। देखिए बहुत अच्छे क्वेश्चन, बी के केवल दो बच्चे हैं, क्यू आर का भाई है, क्यू आर का भाई है, क्यू आर का भाई है। और दोस्तों देखो आर क्यू आर का भाई है, आर बेटी है पी की, आर बेटी है पी की, आर बेटी है पी की, ए पी का नवासी है, ए पी का नवासी है। अगर एस ए का पिता है, अगर एस ए का पिता है तो एस ए का पिता है तो एस का क्यू से क्या संबंध है?
दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत इजी वे में आप कर सकते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए स्क्रीन पे लिखा हुआ क्वेश्चन, आप पढ़िए इसको। बी क्यू का पिता है, बी के केवल दो बच्चे हैं, क्यू आर का, बी क्यू का पिता है, बी के केवल दो बच्चे हैं, क्यू आर का भाई है, आर बेटी है पी की, ए पी का नवासी है। अगर एस ए का पिता है तो एस का क्यू से क्या संबंध है। इस प्रकार के क्वेश्चन बने हुए आते हैं, इनको नॉर्मल क्वेश्चन बोलते हैं। हमने पहला कंसेप्ट पढ़ा था, पहले कंसेप्ट में मैंने आपको बताए थे कंसेप्ट में कि भैया इसके अंदर आपके बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन आएंगे, तो नॉर्मल वे में आप इसका एक वो बना सकते हैं, मैप बना सकते हैं। मैप के अकॉर्डिंग आप इसको सोल्व करेंगे तो हम हर व्यक्ति का संबंध बता सकते हैं एक दूसरे के साथ में, एक दूसरे के साथ हर व्यक्ति का दोस्तों हम संबंध बता सकते हैं। वो कब बता सकते हैं? जब आप इसका मैप तैयार करेंगे और उस मैप के अकॉर्डिंग आप चलेंगे, और अगर मैप के अकॉर्डिंग आप सोल्व करते हैं इसको तो निश्चित रूप से आप अच्छे से कर पाएंगे, इसमें कोई गलती नहीं होगी। जैसे यहाँ पे शुरू करते हैं, बी क्यू का पिता है, तो दोस्तों ये जो बी है वो पिता है किसका? क्यू का। ये क्यू है, यहाँ इसके पिता हुए, ये क्यू के पिता कौन है? बी है। हमें ये पता नहीं है अभी, हमें ये पता नहीं है इसमें दोस्तों कि क्यू के पिता कौन है, बी, लेकिन हमें ये पता नहीं है, इसका जेंडर पता नहीं है कि ये क्यू जो है वो क्या है, ये लड़की है या लड़का है, इसके बारे में हमें पता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बी के केवल दो बच्चे हैं, देख लो पता लग गया बी के केवल कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं। एक तो एक बच्चा तो ये आ गया इसका क्यू है ना। फिर आगे बढ़ते हैं, क्यू आर का भाई है, ये जो क्यू है ना वो भाई है, भाई यानी पता लग गया इसका जेंडर की ये कौन है, आदमी है, है ना। और ये किसका भाई है, क्यू आर का भाई है, तो इस आर का भाई है ये, ये दोनों बहन भाई हुए। लेकिन हमें ये पता नहीं दोस्तों इसमें कि ये जो आर है वो आर मेल है या फीमेल है, हमें पता नहीं है कि ये जो आर है वो मेल है या फीमेल है। अब जब हमें ये पता नहीं है तो इसको हम ऐसे ओपन रखेंगे, इसमें ज़बरदस्ती गोला या डिब्बा नहीं लगाएंगे, हमें जब पता होगा तो ही लगाएंगे इसको।
तो यहाँ तक हो गया इसका क्यू आर का भाई है, ठीक है, आर बेटी है पी की। दोस्तों अब पता लग गया, ये न्यू कह रहा है कि जो आर है ना ये बेटी है, ये किसकी बेटी है, ये पी की बेटी है दोस्तों। ये लिखा रहा है आर बेटी है पी की। तो न्यू देखिए दोस्तों, इस बी के केवल दो ही बच्चे हैं, क्यू और आर। तो ये इन दोनों के पिता कौन हुए, बी हुए। और ये न्यू पी भी कह रहा है, ये भी दावेदारी कर रहा है कि ये मेरी बेटी है। इसका मतलब अब आप आइडिया लगा सकते हैं कि इसका मतलब ये फीमेल है, ये दोनों क्या है, पति पत्नी है। तभी तो ये कह रहा है ये मेरे बच्चे हैं, ये कह रहा है कि ये मेरे बच्चे हैं। तो ये दोनों के मिला के पति पत्नी के दोनों के ही बच्चे हैं ये क्यू और आर। तो ये पी और आ, बी और पी दोनों कौन है, पति पत्नी है। और इनका बेटा कौन है, क्यू, और इनकी बेटी कौन है, आर है। अंडरस्टैंड? बहुत अच्छे से समझ सकते हो दोस्तों, बहुत अच्छी ये है और बहुत अच्छा समझने का ये भी है इसका टारगेट, आप समझ सकते हैं। आपका एक भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा, बिल्कुल इसी तरीके से बना के समझेंगे। आप प्रैक्टिस करेंगे बार बार क्वेश्चनों को लेके तो आप फटाफट सीख जाओगे, इसमें कोई खास बात नहीं है। इसके बाद यहाँ से देखिए, ए पी का नवासी है, जो ए है वो पी का नवासी है। अब नवासी, अब नवासी का मतलब ये होता है कि वो बेटी का बच्चा है, बेटी का लड़का को नवासी बोलते हैं, है ना। नातिन और नवासी, नवासी बोलेंगे लड़के को। तो दोस्तों ये जो कह रहा है कि ए पी का नवासी है, किसका है, पी का। इस पी का नवासी का मतलब है इन दोनों का ही नवासी हुआ, क्योंकि इन दोनों की बेटी है आर। समझ में आया ना? तो पी का नवासी, इस पी का नवासी कब होगा, जब इसका बच्चा है वो। तो यहाँ पे इसको मैंने ऐसे बनाया, इस प्रकार से लिखा, और वो कौन है, ए। अब देख लो आप, ये पी की बेटी है और बेटी का बच्चा नवासी हो गया, ठीक है। अगर एस ए का पिता है, ए का पिता कौन है, एस है। ये देख लो भैया, ये ए की मम्मी कौन है, आर, और इसका पता पिता कौन है, एस। एस इसका पिता है ए का। तो ये दोनों कौन हुए, पति पत्नी हुए। इसके पिताजी एस और इसकी माताजी आर। समझ में आया ना आपको दोस्तों, अपने आप बन गया मैप, देखो ये बिल्कुल क्लियर हुआ। इसके बाद।
यहां से कह रहा है तो एस का ऐसे क्या संबंध है दोस्तों? वापस वही हमारा, वापस वहीं पे आ जाइए जहां से हम चले थे वहीं आइए वापस। इस लास्ट वाली लाइन को जो क्वेश्चन डेवलप करती है, क्वेश्चन पुटअप करती है, जहां से हमें क्वेश्चन के आंसर्स देने होंगे, उसी चीज को पकड़ेंगे लास्ट में। यहाँ पे इसी में अगर आपने इतना अच्छा कर दिया और इतना अच्छा बनाने के बाद भी दोस्तों, अगर दोस्तों आपने इस वाली लाइन को टारगेट नहीं किया, इसको अच्छे से आपने एनालिसिस नहीं किया, तो निश्चित रूप से ये जो आपने पढ़ा है वो सब बेकार होने वाला है। इसलिए मेरा मानना है दोस्तों कि आप इस वाली लाइन को तो निश्चित रूप से फोकस करें। मैंने बोला था से से का की ओर देखने का, तो इसका संबंध आपको बताना है इससे। एस के क्या लगता क्यू, अगर आपने ऐसे बताया तो गलत हो जाएगा। आपको बताना है क्यू के क्या लगता है एस, क्यू के क्या लगता है एस, इस क्यू के ये क्या लगता है आपको ये बताना है। इसलिए मैं यूं कहता हूं इसको कि ये तो इसका कौन हुई, ये इसकी बहन हुई और ये इसकी बहन का पति। तो बहन का पति क्या लगेगा भैया, या तो इसको जीजा बोलते हैं या इसको बोलेंगे बहनोई। तो हमारा सही आंसर क्या हो गया, बहनोई। अगर आपने गलती से इसको इस लाइन को ऐसे पढ़ा तो ये जो क्यू आया दोस्तों, ये क्यू इसका कौन बनेगा, साला बन जाएगा और ऑप्शन में साला भी रहेगा और जीजा भी रहेगा। अगर आपने अच्छे से किया तो अच्छा आंसर आएगा, अगर थोड़ी सी गलती भी कर दी लास्ट में जाके तो आंसर पलट जाएगा। आपको एक पल के लिए तो वहाँ ऐसा लगेगा जैसे आपने जो किया है वो बहुत ही अच्छा किया, पर दोस्तों इतना अच्छा नहीं किया है आपने, क्योंकि आपने उसका जो लास्ट वाला है उसको टारगेट नहीं किया था। जब इसको टारगेट करके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आप निश्चित रूप से इसके अंदर सफल हो जाएंगे और मज़ा आ जाएगा। मुफ्त के चार क्वेश्चनों के नंबर आप लेके जाएंगे। इस प्रकार से ये क्वेश्चन हम सॉल्व कर पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों इसका, और क्वेश्चंस लिखाऊंगा मैं अभी आपको और अच्छे अच्छे क्वेश्चन से। देखो एक क्वेश्चन और इसको सॉल्व करेंगे अपने अभी। क्वेश्चन है ए और बी दो जुड़वा बहनें हैं।
इस प्रकार से एक बना हुआ है, आपको इसमें पता लगाना है क्या करना। देखो वहां पे तो क्वेश्चंस आएगा दोस्तों, लेकिन ऐसा बनाओगे आप उसको पढ़ के। यहाँ पे स्क्रीन पे हमारे जो एमसीक्यू क्वेश्चन करेंगे हम, वो एमसीक्यू क्वेश्चन जब करेंगे तो मैं सारे क्वेश्चंस को आपको सोल्व कराऊंगा। लेकिन अभी आपका एक आ, अपने आप में एक टेस्ट है, ये अपने आप में एक टेस्ट है। आप इसको देख के आप टेस्ट दे रहे हैं कि आप पता करना जान गए इसमें कि किसको क्या कहते हैं, किसका रिश्ता किसके साथ में कैसा है। ये जानने के लिए ये चीज़ें आपके टेस्ट के लिए मैंने आपको लिखाया है, ताकि आप अपने आप को टेस्ट कीजिए कि आप किसको पहचान रहे हैं इसमें, किसका संबंध किसके साथ में क्या है। ये आपको टेस्ट के रूप में मैंने लिखाया है, आप इसको देखिए। ऐसे तो मैं सारे क्वेश्चंस करवा दूंगा आपको, इसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे, अपने स्क्रीन पे क्वेश्चंस होंगे, वो सारे क्वेश्चन जब मैं सोल्व कराऊंगा अभी तो आप सारे आसानी से कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको पता लगाना है इसमें कि किसका संबंध क्या है। यहाँ पे देखिए आप, बिल्कुल बहुत आसान है, बहुत आसानी से इसको समझ सकते हैं, बहुत आसान है। यहाँ देखिए ये ए और बी दो बहनें हैं, ए का बेटा पी है और ए के पिताजी कौन है, क्यू है। यहाँ पे ए से, यहाँ पे ए की बहन कौन है, बी है, बी की शादी हुई एस से, उसका पति है, पति के पिताजी कौन है, ओ है। और यहाँ पे एन कौन है, एन इसकी एस की माँ है और इसकी माँ के पिताजी यानी एस के नाना जी है। तो मैं इसमें लिखता हूँ एम का बी से क्या संबंध है।
क्वेश्चंस के रूप में इसमें पूछा कि एम का बी से क्या संबंध है। तो दोस्तों अब उसमें वापस वही देखेंगे, से से बी के क्या लगता है क्यू। आपको क्या देखना है दोस्तों, बी के क्या लगता है क्यू, ये देखना है इसमें। तो बी के, बी का संबंध क्यू क्या, सॉरी ये तो क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखना एम में, ये देखना है आपको, ये क्वेश्चन से आपका। तो बी के क्या लगता है एम, ये देखना है इसमें, ठीक है। तो इसका बी का संबंध यानी कि आपको देखना है बी के क्या लगता है, एम क्या लगता है। तो यहाँ देखिए अब ध्यान से क्वेश्चंस का जवाब देने जा रहे हैं हम, बहुत आसानी से क्वेश्चंस का जवाब देंगे। तो देखिए बी है, बी कौन है, फीमेल है, ये इसके पति है और बी के पति के पिताजी यानी इसके ससुर हो गए, ससुर की पत्नी सास हुई और सास के पिताजी यानी कि नाना कौन हुए, नाना ससुर। कौन हो गए दोस्तों, नाना ससुर। सही आंसर से इसके नाना ससुर, नाना। सही आंसर क्या है इसके, इसके क्या लगा बी के एम से क्या संबंध बताया यहाँ पे, ये इसके पति, पति के पिताजी ससुर, ससुर की पत्नी सास और सास की माँ, सास के पिता, सास के पिताजी क्या हो गए, नानी ससुर हो गए। समझ में आया दोस्तों। इसी में अगर ऐसा पूछा जाए कि, अगर इसी में पूछा जाए इसमें कि ए का एस से क्या संबंध है, ए का एस से क्या संबंध है, तो देखेंगे कैसे, यहीं पे डिसाइड कर लो पहले से को किधर देखना है, ए की ओर देखना है। से को किधर देखना है दोस्तों, ए की ओर देखना है। तो आप लोग सबसे पहले इसको ये देखिए कि ये लिखा हुआ है एस का ए से क्या संबंध है। तो पहले न्यू देखो कि ये ए और बी दोनों बहनें हैं और ये जो बी वाली बहन है इस बहन के पति है एस। तो दोस्तों ये दोनों पति पत्नी हुए, इसकी बहन ये है तो एस के तो साली लगती है, ये ये इसकी साली है और इसका संबंध इसके साथ जीजा, साली, जीजा साली का संबंध हुआ इनका। तो ये बोल रहा है कि एस के क्या लगता है ए, तो यहाँ पे एस का संबंध आपको बताना है ए के साथ में। तो यहाँ पे देखिए आप, ये इसकी पत्नी, एस की पत्नी बी और ये पत्नी की बहन है, तो ये कौन हुई, साली हुई। तो क्या लिखेंगे इसका सही आंसर, साली। सही आंसर हो गया इसका साली। तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस के साथ में इसको ये किया है। और मेरा पर्पज ये था दोस्तों, आज आपको कोई क्वेश्चन सोल्व कराने वाला पर्पज तो था नहीं मेरा, मैं ये बता रहा था आपको, कंसेप्ट बता रहा था किस प्रकार से आप कंसेप्ट को तैयार करेंगे, किस प्रकार से आपकी रूपरेखा तैयार करेंगे। आपको समझ में आना चाहिए इसके जेंडर रिश्तों में आप इस प्रकार से बना हुआ है तो भी आप अच्छे से समझ रहे हैं इसको कि किस प्रकार से संबंध बने हुए हैं, आपको सब पता लग ही रहा है दोस्तों। तो ये सब चीज़ें कंसेप्ट अगर आपके तैयार होंगे तो बचेंगे कौन हमारे पास, एमसीक्यू क्वेश्चन बचेंगे। तो एमसीक्यू क्वेश्चन को तो आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं मेरे भाई, उसमें कोई टेंशन नहीं है। जब ये चीज़ें आप समझेंगे तो क्वेश्चन तो बड़े से बड़े आप सोल्व कर लेंगे। अगर आपको मैं स्क्रीन पे क्वेश्चन डायरेक्टली शुरू करवा देता हूँ तो आप उनको सोल्व कैसे कर पाएंगे दोस्तों। तो इसलिए सबसे पहले मेरे भाई इनको समझने की कोशिश करो, इनको अच्छे से करो। ये आप कंसेप्ट तैयार करेंगे, इनको समझेंगे। मैंने आपको चार्ट किया, मोटिवेट किया, उसके बारे में किस प्रकार से उसको लिखाया, समझाया, उसको बार-बार समझें, उसको रिपीट करें। इस प्रकार के आपके पास बुक्स वगैरह हो तो उनको अच्छे से करने की कोशिश करें उन चीज़ों से। फिर हम जो पढ़ेंगे वो एमसीक्यू क्वेश्चंस आगे के लिए पढ़ेंगे। तो दोस्तों आज की क्लास मैं यहीं समाप्त करता हूँ। मैं रामबाबू वर्मा आज की क्लास यहीं समाप्त करता हूँ दोस्तों। और जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू।